नमस्कार, आप मुझे देख रहे हैं MNS news live पर। देखते हैं आज की कुछ खास खबर। शहर में कोरोना अनियंत्रित, एक दिन में 59 की बलि। शहर में कोरोना वायरस अब घर घर दस्तक देने लगा है। मौसम में आए बदलाव के बाद एक बार फिर वायरल इन्फेक्शन बढ़ने लगा है। उमस से हलाकान हो गए हैं लोग। पिछले 6 महीनों से गर्म पानी पीकर अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने वाले और वायरस को दूर रखने का प्रयास करने वाले भी संक्रमित होते जा रहे हैं। इसी बीच बुधवार को 59 मरीजों ने दम तोड़ दिया, जिस वजह से मरने वालों की लगातार बढ़ रही संख्या अब भी प्रशासन के लिए चिंता का विषय है। तो वहीं बुधवार को 1319 लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई। कुल पॉजिटिव में से 450 ग्रामीण और 864 शहर तथा 5 जिले के बाहर के मरीजों का समावेश है। अब तक कुल 1458 मरीजों की मौत हो चुकी है। इसमें ग्रामीण के 207 और शहर के 1120 तथा 131 जिले के बाहर के मृतकों का समावेश है। जिले में फिलहाल 11,532 एक्टिव केस मौजूद है। नागपुर शहर में बुधवार को 1105 संक्रमित स्वस्थ हुए। अब तक कुल 31,566 मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। स्वस्थ होने की दर जिले में 70.84% पर जा पहुंची है। जिले में अब तक कुल 44,556 संक्रमित मिल चुके हैं। अब आप हमारे channel को ऐप पर भी देख सकते हैं। प्ले स्टोर में जाकर MNS Hindi लिखिए और ऐप download करें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और उन पर भी खबरें देख सकते हैं। लिंक, ट्विटर, हाइक और इंस्टाग्राम पर भी आप हमारी खबरें देख सकते हैं। आप हमारे channel को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और इसे यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिलहाल वक्त चला एक ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें देखने के लिए बने रहे MNS news live के साथ। नमस्कार।